हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आज की इम्पॉर्टेंट अपडेट्स जो कि खासकर जो है echs के लिए है, जिसमें कि प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का जो है ऑलरेडी जो है नोटिफिकेशन आ चुका है, उसके बारे में बात करेंगे। cghs में जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स है, जिसमें कि cghs की जो फैसिलिटीज़ में इम्प्रूवमेंट हुई है उसके बारे में बात करेंगे। सेवेंथ पे कमीशन में जो रिलेटेड जो अपडेट्स है उसके बारे में बात करेंगे। और पीसीडीए की वेबसाइट पे आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स आए हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, हम बात करेंगे इन सभी फाइव पाँच अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, अभी जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है उसमें बेसिकली echs में प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप की, जैसा कि मैंने आपको बात किया कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज़ के एज ग्रुप बना दिए गए हैं और उन एज ग्रुप में जो है कौन कौन से टेस्ट करवाने हैं वो मेंशनड हैं और ये टेस्ट फ्री हैं। तो प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के उसमें आप ये सारे के सारे जो अपनी एज कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप ये सब टेस्ट करवा सकते हैं। दोस्तों, और cghs की बात करें तो cghs की फैसिलिटी और इसके पॉलीक्लिनिक जो है डिफरेंट डिफरेंट जगह पे खोले जा रहे हैं और डे बाय डे इसमें इम्प्रूवमेंट भी किया जा रहा है। अभी बेसिकली एमटीएनएल और बीएसएनएल के जो एम्प्लॉयज़ हैं, रिटायर्ड एम्प्लॉयज़, वो भी अब cghs की जो है जो बेनिफिट्स हैं और cghs के मेंबरशिप ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की बात करें तो अभी लेटेस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए अपडेट ये है कि डीए में जो है पाँच परसेंट की जो है बढ़ोतरी हो रही है और पाँच परसेंट की बढ़ोतरी से सभी पेंशनर्स और family pensioners, even central government employees को जो है काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है। महाराष्ट्र स्टेट ने ऑलरेडी जो है सेवेंथ पे कमीशन के अंडर जो है डीए को पाँच परसेंट बढ़ाने की बात की है और अभी जो है एचआरए भी कई सारे सिटीज़ में अपडेट हो रहा है, तो जो भी central government employees different different cities में रह रहे हैं जिसमें कि सिटी की अपग्रेडेशन हुई है, उनका जो है एचआरए भी इंक्रीज़ होगा। इसके अलावा दोस्तों, पीसीडीए के अगर लेटेस्ट ऑर्डर की बात करें तो अभी जो है पेंशन अदालत नेशन वाइड किया जा रहा है, ट्वेंटी थर्ड अगस्त को है। आपने कुछ नहीं करना, उसमें सिर्फ एक ईमेल करना है। ईमेल में आपने जो अपना पीपीओ नंबर मेंशन करना है और जो भी आपको इशू फेस कर रहे हैं वो करके आपने जो है कंसर्न जो है पेंशन अदालत में भेजना है। वहाँ से आपको एक आईडी जनरेट होगा, उसके बेस पे जो है आपका जो भी आपका केस है उसकी जो है सुनवाई होगी। और बेनिफिट ये है क्योंकि अभी एक जगह पर नहीं है, नेशन वाइड चल रहा है, तो इसको ज़रूर जो है आपका इसका यूज़ करें। तो दोस्तों, ये थे आज के इम्पोर्टेंट अपडेट सभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, सैन्य कर्मियों और पेंशनर्स के लिए। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.